best laptop for office work के लिए तो भी अगर आप accounting करते हैं MS Office पे काम करना जब कोई भी Havis Office पे काम करना जब कोई loaded file पे काम करना जाते हो जहां फिर अगर आपका को काम ऐसा है कि आपको keyboard पे ज्यादा काम करना पड़ता है आपके लिए मैं laptop बताऊंगा तो सीवी बात करते हैं number 4 की number 4 की बात करते हैं लेकिन number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चातों मैं जितने भी आपको laptop बताऊंगा वो सभी सबसे पहले भी अगर आप student हो अगर आप engineering student हो आर्खिटेक्चरों के बात भी अगर आपको business के related चाहिए प्लस भी अगर आपको traveling के related चाहिए मतलब 2021 में जो laptop आपको best deal मिल रहे हैं मैं वो ही laptop आपको बताने वाला हूँ तो बात करते हैं सीधा number 4 की number 4 की बात करूँ number 4 पर यार मैंने रखा है my notebook horizon को तो सबसे पहले मैं आपको बता दो ये laptop आपको 51,000 के budget में देखने को मिल जाता है ऐसा बिलकुल भी नहीं हो सकता मैं इस budget range में इस laptop को ना रखूँ because इसके दो reason देखने को मिलते हैं कि आपको build quality and उसके साथ specification बहुत अगड़े मिल जाते हैं एक इसका minus part भी देखने को मिलता है जो कि मैं आपको आगे जाके बताऊंगा लेकिन जब से पहले बात करते हैं इसके main specification की तो यह display की बात को 40 inch full HD plus display मिल जाते हैं की एंटीकले display प्रसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है graphic card की बात करूँ आपको nvidia mx3502GB देखने को मिल जाता है तो यह main specification मैंने आपको बता दिए है my notebook horizon के अभी बात करते है कि यह laptop के लोगों को लेना जाए तो मैंने आपको पहले ही repeat करते है अगर आप traveling videos करते हो अगर आपने video editing करने है फोटो editing करने है आपके लिए भी best deal है तो गोगे आपको कोई भी problem नहीं आने वाली plus इसके साथ आपको HD web camera भी free देखने को मिल जाता है अभी बात करते हैं इसके minus point की इसके minus point की बात करूँ आपको 8GB RAM तो मिल जाती है लेकिन आपको अपक्रेट करने का option नहीं मिलता 12GB तक भी नहीं देखने को मिलता अगर वो चीज़ मिलती है तो भाई मैस लैप्टप को number two पर या number one पर ही रखता विकरस specification के according, build quality के according प्लस भी अगर आपका कोई काम ऐसा है कि आपको typing ज़्यादा करने ही पड़ती है number three की बात करो number three पर यार मैंने रखता है Acer Aspire 5 को तो सबसे पहले बई मैं आपको कहा देना चाता हूँ अगर आपका प्लेड़ 50,000 से भी कम है तो आप इस लैप्टप के और जा सकते हो यह लैप्टप आपको 45,000 से लेके आपको 50,000 के बज़र तक देखने को मिल जाता है लाइक इसका बज़र कम भी देखने को मिल जाता है कई बार हमेशा नहीं होता लेकिन मैंने लिंक पर वाइड किया आप चाहूर कर लेना अगर आपको सही प्राइज में मिलता है तो आप इस किया जा सकते हो लेक्टॉप पूरा लोडड मिल जाता है बात कर लेते हैं में स्पेसिफिकेशन की थोड़ा से डीपली आपको पता चल जाएगा तो यह डिस्प्ले की बात को को 14 इंच फॉलस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाते हैं जो की IPS पैनल डिस्प्ले जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिल गी तो 16 रिफ्रेश्ट डिस्प्ले होता है इतना तगड़ा भी नहीं होता मतलब आप इतने प्राइस रेंज में इतना एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हैं कि आपको 144 रिफ्रेश्ट डेखने को मिल जाते हैं प्रसेसर की बात करूं आपको आई 5 10th generation के साथ म देखने को ठीक है अपरेश्ट इस ते की बातों को विंडो टैम मिल जाते है बैंटर की बातों को इट आवर्स का बैंटरी बैक अप पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करो आपको 45 तावं चे लेकर 50,000 के बजड़ में इस सर इस पार फाइब देखने को मिल जाएगा अगर आपने गेमिंग करने है वीडियो एटिंग करना जाते हो 4K विगारा भी अगर आप कर सकते हो बस आपने इतने द्यान में रखना है कि आपने जो रह में उसको अपर ग्रेड कर लेना अगर आपको 8GB देखने को मिलती है आपने 16GB तक चल जाना मिनिमम 16GB तक आपने च जिना चाहता हूं नमबर टू एन नमबर वान मैंने दोनों को कंबाइन कर देखने को मिलते हैं मैं बात कर रहा हूं इस सबसे पहले मैं आपका जो कन्फ्यूजन है वो दूर कर देता हूं अगर आपको गेमिंग डिजाइन नहीं जाहिए तो आपके लिए पॉफए डिल हो करना जाते हो आपके लिए भी बहुत सही डील होने वाले तो आप जा सकते हो इस से निट्रो फाइब के और अगर आपको गीमिंग डिजाइन नहीं चाहिए इस सरी स्पार सैवन आपके लिए पॉफए डील हो सकता है आप चागूर कर लेना लिंक वगरा मैंने इसकेशन की बात कर लेता हूं तो यह डिस्पली की बातों को 15.6 फुल एश्टी प्लस दिस्पे मिल जादी जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है पूर साथ की बातों को आई फाइफ नाइंट इंजिवरेशन के साथ मिलेगा स्तोरेज की बातों को 8GB मिल जादी प्लस आप को 7 आउस का बेंटरी बेक प्रवाइड कर देता प्राइस की बातों इसका प्राइस आपको 54,000 के बड़े में देखने को मिलेगा तो यहार मेंन स्प्वेकैशन में आपको बता दिये इस सरे 7 के अभी बात करते हैं इस निट्रव फाइब की तो डिस्पले की बातों को 53.6 व्लाइस्टी प्लाइट डिस्प्ले मिल जाती है जो कि आई-पैस पैनल डिस्प्ले जो कि 16 रेफ्रेश एड के साथ देखने को मिलती है प्रसाइसर की बातों को AMD राजन 5 देखने को मिलेगा को दोनों ही लैप्टॉप्स के बता दिये तो प्लस मैं आपको कहा देना जाता हूँ जो इससर निट्रो फाइब है जहाँ इससर इस्पायर साइब ने इनका प्राइज इंक्रीज हो जाता पचास से आप पर चल जाते है लेकिन भी अगर आप एक्स्टा पे कर सकते हो आपके मैं आपके लिए प्रफएक्ट डील हो सकता है अगर आपका बज़ड बिचास जार तक भी यह मैंने उनकी वीडियो की है मेरी चैनल पे आपको देखने को मिल जागे उसको चाड़ कलना आपके लिए बैस होने वाली अगर आपका बजड कम है पलस अगर आपका बजड और आपको बज़र हो जाता है तो मैंने उनकी भी वीडियो किया है मेरे चैनल पे आपको देखने को मिल जाए कि कोई भी आपकी केड़ेगरीज है पढ़ते हो पढ़ाते हो स्टुर्णों ओफिस पर के लिए चाहिए गेमिंग करने हैं प्रोग्रामिंग करने हैं कोडिंग करने ह एंड इंस्टाग्राम पे कलो फॉलो लिंक अब गराया आपको डिस्क्रेप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जाए कसको चाड़ू कल नाभी मिलते नाक्स्ट वीडियो में नहीं वीडियो को साथ तेंक यू कि आपको क्यान है